Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. और इस वीडियो में मैं आपको जो जानकारी देने वाला हूँ या फिर जो job अपॉर्चुनिटी के बारे में मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ वो है malta के बारे में। और malta एक शेंगेन कंट्री है और शेंगेन कंट्रीज़ के आपको बेनिफिट लगभग सभी को पता होंगे, नहीं पता है तो फिर भी बता देता हूँ जो लोग नए हैं या फिर जिन्हें नहीं पता है। तो अगर आप शेंगेन कंट्रीज़ में चले जाते हो, जैसे कि अगर malta की बात करें, अगर malta आप चले जाते हो, और एक बात बता दूँ आपको पहले ही कि malta शेंगेन कंट्रीज़ या यूरोपियन कंट्रीज़ में से हाई हाईएस्ट पेइंग कंट्री है। यहाँ पर मतलब जो सैलरी है वो काफ़ी अच्छी है, ठीक है, लिविंग स्टैंडर्ड यहाँ पर काफ़ी हाई है, इस वजह से यहाँ पर जो सैलरी भी है वो भी काफ़ी अच्छी है। अब अगर आप जब शेंगेन वीज़ा ले लेते हो, शेंगेन कंट्रीज़ में चले जाते हो, उसके बाद अगर आप वहाँ पर टीआरसी ले लेते हो जो कि तीन साल की होती है, ठीक है, या फिर आप कह सकते हो ब्लू कार्ड ले लेते हो, तो उसके बाद जो इनका 26 देशों का ग्रुप है, शेंगेन कंट्रीज़ में, शेंगेन ग्रुप में 26 देश आते हैं, तो आप इनमें से किसी भी अदर कंट्री में घूम सकते हो, जा सकते हो या फिर job कर सकते हो, मूव ऑन कर सकते हो। उसके लिए आपसे जब भी आप बॉर्डर क्रॉस करोगे तो आपसे कोई फॉर्मेलिटीज़ या कोई एक्स्ट्रा कॉस्ट नहीं ली जाती है, ठीक है। तो इसी तरह की ये job वैकेंसी है, ठीक है। और यहाँ पर आपके लिए हैं दो पोस्ट। उससे पहले कि मैं आपको ये के सॉरी इसके बारे में आपको सारी डिटेल बताऊं, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना, ठीक है, क्योंकि इस तरह की वीडियोज़ आपको इन फ्यूचर भी मिलती रहेंगी। तो बात कर लेते हैं इस job वैकेंसी के बारे में। तो ये है, यहाँ पर आपको दो पोस्ट हैं, एक तो है बारटेंडर की और दूसरी है हेड शेफ़ की। हेड शेफ़ में जो नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ हैं वो है पाँच और बारटेंडर में भी नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ हैं पाँच। सैलरी की अगर बात करें तो हेड शेफ़ की जो सैलरी रहेगी वो है थाउजेंड यूरो, और यहीं पे अगर बात करें बारटेंडर की तो यहाँ पर इनकी जो सैलरी है वो है एट फिफ्टी यूरो, ठीक है, सॉरी एट सिक्सटी यूरो, आठ सौ साठ यूरो मिलेंगे बार टेंडर को, ठीक है। अब बात करते हैं फैसिलिटीज़ की, तो फ्री फूड एंड एकोमोडेशन तो यहाँ पर आपको दिया ही जाना है, हेड शेफ और बारटेंडर की बात हो रही है। वर्किंग आवर्स की बात कर लेते हैं तो एट आवर्स की आपकी यहाँ पर ड्यूटी रहने वाली है, ठीक है। उसके अलावा अगर बात करें वर्किंग डेज़ की तो five to six days of working आपकी यहाँ पर रह सकती है, और उसमें भी अगर आप ओवर टाइम करना चाहते हो या फिर बोनस की बात करें तो बोनस और ओवर टाइम आपको एज़ पर malta या माल्टीज़ गवर्नमेंट का जो लेबर लॉ है उसके हिसाब से आपको दिया जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर टर्म एंड कंडीशंस की। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, एक तो आपको अपना वर्किंग वीडियो भेजना है, वो भी तब अगर आप एलिजिबल हो। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो आपका जो है वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए गल्फ़ का, गल्फ़ रिटर्न होने चाहिए। स्पेशली अगर आप दुबई से दुबई में आपने काम किया है तो वो ज़्यादा प्रीफर किया जाएगा। उसके अलावा अगर आप किसी भी अदर गल्फ़ कंट्रीज़ रिटर्न हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। होटल मैनेजमेंट की आपके पास डिग्री होनी चाहिए और जो कि जनरली सभी में एक कॉमन चीज़ है वो है इंग्लिश स्पीकिंग या फिर इंग्लिश कम्युनिकेशन जो है आपका वो अच्छा होना चाहिए, ठीक है। तो ये है यहाँ पर। तो अब स्टेप की बात कर लेते हैं, क्या-क्या स्टेप इसमें रहेंगे। तो सबसे पहला स्टेप होगा जब आप अप्लाई करोगे तो आपका वर्किंग वीडियो जाएगा। वर्किंग वीडियो अगर शॉर्ट लिस्ट हो जाता है या जो भी कैंडिडेट शॉर्ट लिस्ट हो जाता है उसके बाद उसे पूरे सेट ऑफ डॉक्यूमेंट्स जो कि आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट सारे के सारे और आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, आपका अपडेटेड सीवी या फिर रेज्यूमे कह सकते हो आप, ठीक है, अपडेटेड वो भी, और उसके अलावा पासपोर्ट और पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ, ये सब आपको प्रॉपरली स्कैन करके एक ईमेल में भेजने हैं और अलग-अलग अटैच करके भेजने होते हैं, ठीक है। ये तब करना है आपको जब आप शॉर्टलिस्ट हो जाते हो। शॉर्टलिस्टिंग से पहले आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो कि आप अगर आप गल्फ रिटर्न हो तो ही आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो ये थी दो job वैकेंसीज आप लोगों के लिए malta से। अगर आप इनमें इंटरेस्टेड हो तो ज़रूर अप्लाई करें। उसके अलावा अगर कोई मेरी नॉलेज में कोई और job vacancy आती है तो मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगा, या फिर अगर आप लोगों की नॉलेज में कोई अच्छी job vacancy है यूरोप की, क्योंकि कई सब्सक्राइबर हैं जो काफ़ी एक्टिव रहते हैं इन चीज़ों में, और अगर आप चाहते हो तो आप बता सकते हो, कमेंट्स में बता सकते हो, या फिर मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो आप Instagram या टेलीग्राम पे। हाँ, उसके अलावा मैंने job वैकेंसीज़ जैसे कि गल्फ़ की कुछ job वैकेंसीज़ होती हैं जो कि मैं चैनल पर नहीं डालता हूँ, तो उन्हें मैं जो मेरे WhatsApp Group हैं उन पर डाल दिया करता हूँ, या फिर जो टेलीग्राम चैनल है वहाँ पर डाल दिया करता हूँ। साथ में उसमें फ़ोन नंबर भी दिया होता है, आप उस पर कॉल कर सकते हो। इस इस job vacancy के लिए भी अगर आप कॉल करना चाहते हो, अगर आपकी ज़्यादा क्वेरीज़ हैं तो आप कॉल कर सकते हो eight double four five double four five seven one four पे, ठीक है। ये जो जो है एजेंसी ये है मैक्स ग्लोबल हरिद्वार से, इनके पास ये job vacancy है, तो आप इनके पास कॉल कर सकते हो। अगर आपकी ज़्यादा क्वेरीज़ हैं तो आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो ये थी job vacancy malta के लिए, और इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then bye bye, take care.